वाल याल सोट रहूं कि कउङ्रेस न हो ति तो क्या होता क्योंकि मात्मा गांधी की इच्छा थी कि मात्मा zg तो गामाने शारहां और दसके पहले से पहले से इसको खतम करो इसको बिखेर दो मात्मा गांदी ने कहा था लेकिन अगर ना होती मात्मा गांदी की इच्छा के अनुसार अगर हुआ होता अगर मात्मा गांदी के इच्छा के अनुसार कॉंग्रेस ना होती तो क्या होता लोग तंत्रप परिवादबाद से मुक्त होता खारत विदेशी चस्मे के बिजाए स्वदेशी संकल्पों के रास्ते पर पर अगर कॉंग्रेस नहोती तो इमर्जन्सी का कलंक नहोता है अगर कॉंग्रेस नहोती तो दसकों तक करप्शन को संस्थागत बनाकर नहीं रखा जाता अगर कॉंग्रेस नहोती तो जातिवाद और छेत्रवाद की खाई इतनी गहरी नहोती अगर कॉंग्रेस नहोती तो सीखों का नर्शंहार नहोता सालों साल पंजब आतं की आग में न जलता अगर कॉंग्रेस नहोती तो कश्बीर के पंडितों को कश्बीर छोड़ने की नौबत नहोती अगर कॉंग्रेस नहोती तो बेट्यों को तंदूर में चलाने की घट्ताएं नहोती अगर कॉंग्रेस नहोती तो देश के सामान मानवी को घर, सड़क, बिजली, पाणी, सोचाले, मौन्स विधाओं के लिए इतने सालों तक इंतजांगा करना परता आदने सभापती जी, मैं गिंता रहूंगा गिंता आदने सभापती जी, कांग्रेस जब सत्ता में रही देश का विकास नहीं होने दिया अब विपक्ज में है, तो देश के विकास में बाथा डाल रही है अब कांग्रेस को, कांग्रेस को नेशन पर भी आपती है नेशन पर आपती है, यदि नेशन इसकी कलपना गैर समयधानिक है तो आपकी पार्टी का नाम इंडियन नेशनल कॉंग्रेस क्यों रखा गए अब आपकी नहीं सोच आई है, तो इंडियन नेशनल कॉंग्रेस नाम बदल दीजिए और आप हड्रेशन आप कॉंग्रेस कर दीजिए अपने पुरवजों की गल्ती जना सुधार दीजिए आपनी जभावती जी आपनी जभावती जी यहां पर नची विल्गोण रिकार्ड विटोट वैपरिशन आपनी जभावती जी यहां पर फैटरलिजम को लेटर भी तॉंग्रेस, T.M.C. और लेट शहीद अनेग साथियों ने यहां बड़ी बड़ी बाते की जरूरी भी है क्योंकि यह राज्यों के वरिष्ण नेताओं का यह सबन है लेकिन सभी साथ लों को आधनिया सबावती जी ली लाजयों का पूंकि लाजयों कते सब्हान खाडनी ने ने थिरू रहे पानेग से प्कारीबदी बटार। अच्छों करता तन दौरी सबगन पूरेख लुटनित बड़ीजिव ने लीग अणुर।